सभी जिम्मेदार लोगों और मेवात के नेताओं से अपील है कि मेवात क्षेत्र को बर्बाद होने से बचा लो। कि हजरत मौलाना साद साहब का कहना है कि गाय के दूध और घी में शिफा है। गाय का दूध और घी हमें खाना चाहिए, लेकिन गाय का गोश्त खाना हराम है। लेकिन फिर भी कुछ लोग चंद पैसों के लालच में अपने पूरे मुस्लिम समाज को बदनाम करते हैं। मेवात की बहन बेटियों को पुलिस के सामने जलील होना पड़ रहा है। सभी जिम्मेदार लोगों और मेवात के नेताओं से अपील है कि मेवात क्षेत्र को बर्बाद होने से बचा लो, वरना कोई बड़ी मुसीबत सामने आकर खड़ी हो जाएगी। सभी जिम्मेदार लोगों का फर्ज बनता है कि सबसे पहले जो गलत काम हो रहे हैं उनको बंद करवा, जैसे गो तस्करी, साइबर ठगी। इनकी आड़ में ज्यादातर गांव में रह रहे हैं। शरीफ और इज्जतदार आदमी डर की जिंदगी जी रहा है। इन बड़े नेता और जिम्मेदार लोगों को बड़े स्तर पर पंचायत करनी चाहिए कि अगर कोई भी अपराधी घटना को अंजाम देगा तो उसको समाज से बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि अपराध कुछ लोग करते हैं और बदनाम पूरे मुस्लिम समाज को होना पड़ता है। खासकर उन लोगों से बोलिए जिनकी बदौलत गांव में पुलिस आती है और एक शरीफ और इज्जतदार आदमी का जीना मुश्किल हो रहा है। अगर आज जिम्मेदार लोगों ने कदम नहीं उठाया इस बुराई को रोकने के लिए तो हो सकता है मेवात क्षेत्र को आगे चलकर डर के समय जीना पड़े, खासकर मैं Rajasthan mewat वालों से अपील करना चाहता हूं, जो भी गो तस्करी, साइबर ठगी जैसे अपराध को अंजाम देते हैं, इस काम को बंद कर दीजिए, अन्यथा पुलिस आपकी साथ साथ शरीफ आदमी को भी परेशान करना शुरू कर देगी। जो Rajasthan mewat के मौजूदा और जिम्मेदार लोग हैं और कुछ नेता भी हैं, जैसे अत्ताउल्लाह खान, सरपंच वाजिद अली पूर्व विधायक नगर, कांग्रेस नेता सीए मुख्तार अहमद जाबिर घाटमिका, तिजारा से कांग्रेसी नेता इमरान खान, अलवर से सदर शेर मोहम्मद। खासकर आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि एक पंचायत बुलाओ और उसे पंचायत में कठोर फैसला यह लो कि अगर कोई भी गो तस्करी करता है तो उसको समाज से बेदखल कर दिया जाएगा और उसको पुलिस के हवाले किया जाएगा। आज मैंने एक मौलाना साहब से यह भी सुना है कि हजरत मौलाना साद साहब का कहना है कि गाय के दूध और घी में शिफा है। गाय का दूध और घी हमें खाना चाहिए, लेकिन गाय का गोश्त खाना हराम है। लेकिन फिर भी कुछ लोग चंद पैसों के लालच में अपने पूरे मुस्लिम समाज को बदनाम करते हैं। जिस चीज़ को हजरत मौलाना साद साहब ने हराम करार दिया है उसको नहीं खाना चाहिए। और दूसरी बात, गौकशी और गौ तस्करी की वजह से हिंदू मुसलमान के बीच आपसी भाईचारा खत्म होता जा रहा है। इसीलिए जो इस अपराध को अंजाम देते हैं उनको पुलिस के हवाले करो, फिर पुलिस उनका इलाज अच्छे से करना जानती है, ताकि यह मेवात बदनाम होने से बच जाए और एक गरीब शरीफ इज्जतदार आदमी को डर के साए में नहीं रहना पड़े। क्योंकि गांव में पुलिस आती है, पूरे गांव में रेड मारती है, गांव में सभी तरह के लोग रहते हैं और जिन्होंने कोई अपराध किया ही नहीं उनको भी परेशानी का सामना करना पड़ता है।
समय के साथ साथ सबको बदलना पड़ता है। इसी तरह मेवात की जिम्मेदार लोग और उलेमा आगे आए और इस अपराध को ख़त्म करें। अगर कोई नहीं मानता है समाज के फैसले को तो उसे पर कानूनी कार्रवाई करें, तब जाकर कहीं अमन शांति और भाईचारा रहेगा। मेवात की बहन बेटियों को पुलिस के सामने जलील होना पड़ रहा।